जय हिंद दोस्तों, मैं आप लोगों को Mumbai के संबंध में आज की टॉप फाइव खबरें बता देता हूं। पहली खबर यह है कि Mumbai Police बहुत जल्द भाजपा की निलंबित स्पोक्स पर्सन Nupur Sharma को Summon भेज सकती है और उनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकती है, जो उन्होंने टिप्पणी की थी प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, उसके संबंध में Mumbai Police Summon भेज सकती है Nupur Sharma को। दूसरी खबर यह है कि Mumbai में आज 676 Corona positive patient report हुए हैं, 318 Recover हुए हैं। तो अभी Mumbai में Corona एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा 5000 से ज़्यादा हो गया है। तीसरी खबर यह है कि Mumbai Police ने आज Salman Khan के पिता Salim Khan का स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया है। आपको बता दें कि Salman Khan के लिए एक धमकी वाला लेटर दिया गया था, जिसमें यह लिखा था कि Salman Khan का हाल मूसे वाला जैसा होगा। चौथी खबर यह है कि Rajya Sabha Election से पहले ShivSena के विधायकों को एक Hotel में Shift किया गया है। यह Hotel Mumbai की बताई जा रही है। विधायकों से भरी बस का भी फोटो सामने आया है। पांचवी खबर यह है कि Mumbai सहित पूरे Maharashtra के Schools 15 June 2022 से रीओपन होंगे। ये कंफर्मेशन खुद Maharashtra की एजुकेशन मिनिस्टर वर्षा गायकवाड़ जी द्वारा दिया गया है। तो दोस्तों, ये थी आज की Mumbai की टॉप फाइव खबरें। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूँगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.